कर हाई कोट की टिपपणी क्या कहेंगे पर काबू पाने की कोचिस कर रही है और लगातार काम कर रही है अब बात करें कल जिस तरह से इलाबाद उचनाले की डिवल बेंच जिन्होंने स्वता संग्यान दिया था ये तमाम जो मेवस्थाएं उत्तर-प्देश्ट में इन्वाई स्टक्चर हैं उसको लेकर जो कर बहुत सारे जो आला अभीकारी हैं उत्तर-प्देश्ट के स्वास्थवाग के मत्री हैं उनमें खलबली मची हुई है कि किस तरह से हम चार वर्सों के दोरान खिपा इस्टक्चर को सही नहीं कर पाए कोड़ को आप पता चला है क्योंकि उत्तर-प्देश्ट सहीं कि उस पर सरकार काभू पाने की कोशिश कर रही थी बीच में जब दबाव कम हुआ बीमारी का तो फिर वो निश्टता में आ लेकिन यूही नहीं कोड़ में कहा पहले में कई वर्सों से लगतार मैंने इस विश्ट को उपाया है उत्तर-प्देश्ट सरकार के सामने चाहे म विश्ट को अमने लगातार मंत्रियों के मात्यम से मुख्रश्ट के मात्यम से प्रेस कांफरेंसों में लगातार ये जयन आकरसित कराया था उस्तर-पदेश्ट का जो हेल्फ सिस्टम है वो बिल्कुल ग्राउंड लेबूल पर है अभी उपर मुछ नहीं पाया है और कुछ अभी बैढ़ गया लेकिन पत्रकार वेसे चुप रहता नहीं है मैंने भी जीजों को अभी तक आगे बढ़ा रहा हूं और सरकार का ज्यान आकरसित करना है लेकिन अब जब वोट ने संव्यान लिया है अभी निशित रूप से सरकारों को अब वोट की दिसान इलबिस के अ या एक बड़े मौस में वोई लोग जब बीमार पढ़ती है तो उनको जो ज़रूबत पढ़ती है वो सबसे पहले अगर आपको देखने पुगिला है तो आक्सिजन यानि आक्सिजन नहीं है तो चीटी की तरह से लोग मर रहे थी मच्छों की तरह मर रहे उसके साथ साथ कि जो चार साल की करनी है वो अब दिरे दिरे भी सामने आ रही है यो क्योंकि दवाएं जो होनी चाहिए तो दोवाएं नहीं यह तमाम जो बाते हैं यहear को पता चिली और कोर्ट ने इस पर कड़ी ठिपड़ी की है क्योंकि निशित रूप से उन्होंने जो जो जादकारिया मांगी राज सरकार के जो इस्टैंडिंग कॉंसिल है नों को प्रोवाइड किये जो जो चीज़ें वो जानना चाहे उनको बताया गया तो दोनों बित्वाम नियागीसों ने साफ तौर पे सरकार को इनिर्देशिक किया कि इतनी बड़ी महामारी से निपटने के बाद आपका हेल्थी स्टैंचर जो है वो अपंग है पुरी तरह से इसके लिए साफ तौर पे कहीं ने कहीं आपको अपने इस्टैंचर को बढ़ाना पड़ेगा और एक जो ऐसी टिपड़ी किया उन्होंने क्योंकि ग्रामीर छेत्रों में स्वास्त सेवाएं बिल्कुल चर्वराई हुई है वहां कुछ भी दिखता नहीं है तो उसको लेकर उन्होंने कहा कि ग्रामीर छेत्रों की जो बेवस्ताय पर आमभरों से निश्चित रूप से उन्होंने कुछ गड़े फैचले सरकार से लिए कहा है जिस तरह से प्रियागराज की बात करें लखनों की बात करें अन्में जो जन्पद हैं इन तमाम जन्पदों में हलाकी सरकार ने बेट बढ़ाने का काम किया लेकिन उनका साब तोर पी ये कहना है कि जो हैसे पीजियाई है लखनों का उस सस्तर का अस्पताल आपको कम से कम पाच अस्पताल बनाने पढ़ें उसमें गोरणपूर, ब्रयागरा, कानपूर इस तरह की बात उन्होंने पाच जन्पदों के लिए कही और उसके साथ-साथ जो ग्रामिट शेत्र है उत्तरपदेश का वहां हेल्ट इन पाइस्ट्रक्चर को बढ़ाने की बात कही गोर्ट ने सीरे तरपर सरकार को एक तरह स्प्दाव दिया है अगर जो इन पाइस्ट्रक्चर है ग्रामिट शेत्रों में उसको आप बढ़ाईए तब जाकर जो है लोगों को रिडिट मिल पाएगी और निशित रूप से कोट का ये बहुत बढ़ा आदेस है वोका बहुत बढ़ा सुजावा है और अब देखना ये है कि सरकार कितनी तेजी से हैं और कितनी जन्दी ये काम करें बट साब एक बात और भी देखने में आई है अब 2022 में उत्तर प्रदेश में चुनाओ है सारा वक्त आदे से जादा वक्त आप और हम सब जानते है कि चुनाओ में ही हमारे देश में चला जाता है फिर चाहे वो पंचायत के चुनाओ हों विदान सभा के चुनाओ हों और भी कई तरह के चुनाओ का जो है दौर दौरा लगा रहता है पूरे पांस साल और उसके बाद सरकार जब तक कुछ कर पाती है स्वास्त के शेत्र में शिक्षा के शेत्र में तब तक फिर चुनावा जाते हैं तो यही इस्थिती फिर एक बार उत्तरप्रदेश में भी बनने वाली है लेकिन यह जो कोरोना महम हमारी है इसे एक सबक की तरह भी सरकार इन लें कि जब हमारी में हम किस तरह से हमारी तैयारियें थी किस तरह से हम कई जगे पर हमारी हम से चूख हुई और जब इतनी संख्या में जब संक्रमित निकले उनके वह इलाज की ज़रुएत पड़ी तो दवाओं की कमी सामने दिये हैं तो अब जरूरत हो जाती है कि महामारी तो आज है आने वाले दिनों में खत्म भी हो जाएगी ये भी ताय है लेकिन स्वास्त सेवाओं के लिए एक बहतर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की अब बहुत जादा जरूरत है क्योंकि आम बीमारियों को लेकर भी ऐसा नह ही आम दिनों में भी जो है स्वास्त सेवाओं को लेकर सवाल उठते रहते हैं और उत्तर प्रदेश चुक इतना बड़ा राज्य है करोणों लोग वहां पर निवास करते हैं ऐसे में अब जरूरी हो जाता है कि सरकार चाहे जिसकी भी हो लेकिन उन्हें अब सबसे ज़्या होगा करना होगा तब जाकर के कहीं बात बनेगी और यह एक दिन में होने वाला काम नहीं है यह सतत्त प्रक्रिया है और लगातार चलेगी तब जाकर इस सितियें जो है ठीक हो पाएंगी क्या कहेंगे gun other है जो हैं वह सब्सक्रांने की परभाथ को चो डेस हो जो हैने की आउप में छोटे देसों से जो देश कुद अपने संसाधन में जी रहे हैं और वो दूसरे के संसाधनों पर भी निर्वार है और उससे सहायता ले तो मिश्चित रूप से हम बहुत पीछे हैं स्वास्यमाओं का हाल जो उत्तर प्रदेश में है ये पुरे जनता के सामने उसकी फोल पुल गई है लेकिन विगत कई वर्सों से लगातार पुद्देट पर मेरे द्वारा इसको आगे ले जाया गया क्योंकि एक सज़क प्रदकार होने के नाते पुर्वा नुमान से मैं एक चीज़े जानता था कि अगर भविश्य में कोई बड़ी घटना हुई महामारी आई तो उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा मौते होंगी लोगों को सुपिदाए नहीं बढ़ेंगा और सब्सें बड़ी बात यह अगरा उत्तर प्रदेश की जो अबादी है का क्रिया ज़्यादा प्रदेस करोड kids aware उत्तर प्रदेश में डाकटर नहीं यह पाच हजार से ज़्यादा गाफ्टरों की कमी है पैरा मेडिकल स्टाफ नहीं है उसके साथ साथ जो उत्तर पोडेस मेडिकल कारपोरिसन है उत्पूरी तरह से फेल है कामी नहीं करता है दवाएं तो हैं तो दिन लोकल कमपनियों की है जो बार बार कमपनिय उसको खरीदती है कर देती है क्योंकि वो दवाएं रियक्शन करती है गलत करती है तो यह तमाम चीज़ें पहले से नहीं हो पाई और उसके साथ साथ इस्तियां खराब होती चली गई जो कि आप सीजन की अगर बात करी जाए तो आप सीजन की बात तो हजार निस में मैंने उत्तरपदेश के मंत भी कह रही है हर चंपदों में कह रही है कि आप सीजन प्लांट लगाई यह वहां पर लेकिन सरकार कुछ करना चाहे इच्छा सक्टी की बात होती है और निश्यत रूप से इस बड़ी महामारी से निपटने के लिए कोई तयारी नहीं थी उतनी ताकत नहीं थी यह कहीं ने यह मुख्यमंत्री को इसमें दोस्त में भी आजा सकता है जो अधिकारी है वो निश्यत रूप से कहीं ने गुमराह करते हैं एक ऐसा ऐसी चीज वो दिखाते हैं जो बिलकुर सम्माव नहीं है जो गल्पनाओं से परे रहता है और निश्यत रूप से जो है फिर वो चीज आगे बढ़ना ही पाती है यह जो इतने वर्सों में लगातार आक्सीजन प्लांट नहीं लगा पाए मेरे पास तमाम वो कापचात और डाकुमेंट्स हैं जो उत्तर पदेश सरकार के आईनों में गुद हो गया है यह एक्सीजन प्लांट नहीं लग पाए इस्टिक हास्प में उत्तर पदेश सरकार का अपर फुक्स अच्यू भारस सरकार से पैंसर डरो रूपए पांता राइडिया आक्सीजन प्लांट लगाने के लिए लेकिन भारस सरकार ने नहीं दिये यह तमाम चीज़े प्रमाल रूप से हैं यह सरकार को मन्थन करना पड़ेगा अभिनास निशित रूप से दिखना पड़ेगा और पोट को देर सबेर यह बात पता चली है आप सरकार को चेर जाना चाहिए गभीर हो जाना चाहिए अपनी इंफाइस्ट्र को आगे बढाना चाहिए अब आक्सीजन की बात हो रही है जगह जगह प्लांट लगाने की बात हो रही ह सबस्कार्भा ना पत्र में है उसके सांस हम अभी उत्रप्रइश में जो दवाएँ सप्लाई हो रही है वो बहुती मिंद्र क्वालिटी की है जो दवाएं असर नहीं करती है इन तमάλ चीशिकों को चार्बि yarn करने की ज़रृत है ब्राउंडेट कंप़णीों की दवाएं क् महिंगी है हमारे जो उत्रप्रदेश का जो निवासी है जो विवार है उसको क्या अच्छी ग्रांडेट कंपनी की दवा खाने का अधिकार नहीं है लेकिं सरकार क्या मुने खरीद रही है तो यह दमाम चीजों पर विश्चित विश्च बहुत बहुत ज़रूरी है कि अब ब आज जो है दीरे दीरे कम हो रही है और निश्ची तोर पर अभी दूसरी लहर का जो है असर अब कम होता जा रहा है और फिर हम सामानिस्ति की ओर लोट रहे हैं लेकिन तीसरी लहर आने के जो संकेत हैं जो आशंका जताई जा रही है उससे भी एक भाय का वातावरन अभी ब दिर्मूल करने के लिए जरूरी है कि अब वैक्सिनेशन पर विशेश ध्यान दिया जाए वैक्सीन की जो प्लब्दिता है वो सुनिश्चित की जाए और जादा से जादा वैक्सिनेशन करके इस टास्क को पूरा बहुत जल्द सरकार को करना होगा तब जाके हम तीसरी लहर क का मुकाबला कर पाएंगे क्योंकि यही सबसे बड़ा सुरक्षा कवच जो है कोरोना से लड़ाई में वैक्सिनेशन वो है और उसके लिए अब सरकार को युद्धिस्तर पे काम करना होगा क्या क्या कहेंगा पेशितरूप से वैक्सिन की भी अब बुरी पोजिशन जो है वो हम आपके माधियम से अपने विवर्स को बता दें उत्तर प्रदेश में वैक्सिन के यह ग्लोबर टेंडर जाने किये गए पहले थोड़े मात्रा में वैक्सिन कोवी शीन से और को मैक्सिन से और क्याटेक से ये दोनों से मगाए गये हैं एक मई से लगातार उत्तर प्रदेश में वैक्सिनेशन कारकर मुतमत्री दार चानू कर दिया गया है कर दिया गया है और उसके साथ 18 से 44 साल 45 साल के उमर के लोगों को वैक्सीन का पोटल है उस पर पंचिकरण करके किया जा सकता है पैटालिस के उपर वाले लोग सेंटर पर जाकर और वो कहीं ने कहीं अपना अधिकारी पंचर दिखाकर रेश्टेशन कराके तुर्ट लगवा सकते हैं लेकिन अब जो इस्तिकी आ रही है कि वैक्सीन की कमी है इतना बड़ा उत्तरपनेश है साड़े तेस करोड की आवादी है और इसमें बहुत बड़ी आवादी अठाए साथ से लेकर और सव साव तक के लोग हैं वैक्सीनेशन करना है सबस्क्राइब बड़ी बात किया है कि सरकार के पास उतनी मातरा में वैक्सीन होने चाहिए उसके पूरी तैयारी होनी चाहिए सरकार ने global tender किया है 21 मई उसकी last date है सरकार ने तमाम जो आला कंपनिया है govishin, govacin, Pfizer, Adana ये तमाम कंपनियों के प्रदिधियों से बातचीत की है उनको invite किया है कि आप आईए टेंडर डालिए और उस तेंडरों में तमाम सर्टों में ठीज लिया है अब देखना ये है कि 21 सारी को कौन कौन सी कंपनिया उत्तरपडेस में govishin या govishin या moderna, Pfizer, Sputnik सप्लाई करने के लिए आती है ये अभी एक विशा है लिपकिनिया लंबी जा रही है बिल्कुल तक्रिया को बहुत लंबा नहीं करना है बहुत जरूरी है जो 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 सरकार के जो नौकर साह है उनके द्वारा के बिखा भी आगया है कि कल को आर्टिट होगा तो हम लोग फच जाएंगे इसको बहुत ही टिंडर के तरिके से करें चीडे करें अबरीका की अधर बात करें इंग्लैंड की बात करें चाइना की बात करें इन लोगों ने सब प्रतिशब वैक्सिन अपने यहां के खास तोंपर नागरिकों के लिए रिजर्व रखा और उन से फिर ज़्यादा हुआ सरक्लस हुआ तब वो ने अधर कंट्री को सप्लाइग किया है उत्तर प्रदेश में वैक्सिन अभी काफी मात्रा में कम है और निशित रूप से टेंडर के थूँ कौन कौन सी कंपनिया आएंगी उसके बाद फिर वैक्सिन सप्लाइग करेंगी यह आने वाले समय में यह कई सारी की बात बता चाहिए में ही काम कर रही है और आगे आने वाले दिनों में अब जो यह गैप मिला है या जो कहें कि अब यह कोरोना संक्रमितों की तादाद जो कम हो रही है अब ऐसे में वैक्सिनेशन पर अब विशेश फोकस सरकारों को करना पड़ेगा तब ही बात बनेगी बहुत बहुत शुक्रिया बट साफ इस तमाम जानकारे के लिए तुत्तर पर देश में कोरोना संक्रमितों की रफ्तार जो है वो धीरे धीरे अब कम हो